Hello friends, welcome back to my channel, it's beauty and health studio channel. और एज you know मैं हूं निहारिका। फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं आज का जो ये मेरा वीडियो है इसमें मैं करवा चौथ के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन दूंगी और सबसे बड़ी बात मैं आपको इसमें ये बताऊंगी क्यों 75 साल बाद ऐसा शुभ संयोग बना है इस करवा चौथ में कि ये करवा चौथ स्पेशली सुहागिनों के लिए और जिनकी अभी शादी तय हुई उनके लिए बहुत ज़्यादा शुभ होने वाला है। इसलिए मेरा ये पूरा वीडियो लास्ट तक देखिएगा। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो है मुहूर्त 75 साल बाद ऐसा क्यों बना हुआ है। तो मैं आपको बता दूं इस करवा चौथ है रोहिणी नक्षत्र। जैसा कि आपको पता है जो रोहिणी नक्षत्र है वो चंद्रमा जी की सबसे प्रिय पत्नी है, इसलिए ये जो, जो इस समय जो भी सुहागिनी लेडीज या जिनकी शादी अभी फिक्स हुई है वो अगर जो है चंद्रमा जी का आह्वान करती हैं और अपने लिए जो भी वो वर मांगती हैं सदा सुहागन रहने का, पति के बिजनेस में तरक्की हो, पति की जॉब अच्छी चले, पति की लंबी उम्र हो, यानी जो चीज़ भी वो उनसे मांगेंगी वो ज़रूर पूरी होगी, क्योंकि ऐसा नक्षत्र बहुत कम ही देखने को मिलता है और ये नक्षत्र सीधे पचहत्तर साल बाद आ पाया है। तो आप ज़रूर इस व्रत को रहिएगा और वो लड़कियां ज़रूर इस व्रत को रहें जिनकी शादी तय हो चुकी है, वो भी इस व्रत को रह सकती हैं। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं शुभ मुहूर्त की। तो शुभ मुहूर्त के लिए मैं आपको बता दूं, आपको करवा चौथ के दिन शाम को पाँच चालीस से लेकर के जो आपको पूजा करने का टाइम मैं आपको बता रही हूँ, आपको शाम को पाँच चालीस से लेकर के सात बज के पाँच मिनट तक के पूजा करने का सबसे शुभ मुहूर्त है, क्योंकि ये बेला प्रदोष काल गोधरिया काल माना जाता है और ये बेला इस बार करवा चौथ में सबसे ज्यादा शुभ है और आपको इसी समय पूजा करनी है। और जो चंद्रमा का दर्शन करना है वो आठ बज के बारह मिनट के समय आपको चंद्रमा जी का दर्शन करना है। अच्छा, सबसे बड़ी चीज मैं आपको बता दूं कि कुछ लोग क्या करते हैं, पूजा करते करते ही उनको आठ साढ़े आठ बज जाता है, उसके बाद वो ऐसे चंद्रमा जी का दर्शन करते हैं जो काफी देर से निकले हुए होते हैं। अगर आप सीधे जैसे ही चंद्रमा जी का उदय होता है आप ऐसे चंद्र दर्शन करते हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा शुभ होता है ये। तो कोशिश करें कि आप अपनी जो पूजा है वो सात बज के पाँच मिनट तक ख़त्म कर लें, यानी पाँच चालीस से सात बज के पाँच मिनट तक की जो समय है वो बहुत ज़्यादा शुभ है। इस बीच आप अपनी पूरी पूजा कर लें और जो करवा को चेंज करने वाला प्रचलन है वो सारी ही चीज़ें पूजा करके और उसके बाद आप सीधे आठ बज के बारह मिनट पर दर्शन करिएगा, और क्योंकि ये बहुत ज़्यादा शुभ होता है समय इस करवा चौथ में। तो फ्रेंड्स कुछ चीज़ें हैं जो इसमें मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगी जो करवा चौथ से रिलेटेड है, तो पूरा वीडियो ही मेरा देखिएगा ध्यान से। फ्रेंड्स करवा चौथ में आप सबसे पहले जो पूजा करेंगे, इसमें जो है गौरी गणेश की और चंद्रमा जी की पूजा की ही जाती है, लेकिन आपको सबसे पहले जो पूजा करनी है वो पार्वती माता करनी है। अगर आप पार्वती माता की पूजा करते हैं, उनको सोलह श्रृंगार का सामान चढ़ाते हैं, तो ये आपको अखंड सौभाग्यवती होने का जो है वरदान भी देती हैं। तो आप उनको ये सोलह श्रृंगार का जो सामान है उसे ज़रूर चढ़ाएं। और मेरी आप मेरी वीडियो है उसमें आप देख सकते हैं कि सोलह श्रृंगार का सामान क्या क्या होता है। और वैसे ज़्यादातर अगर आप जो है अगर आप एक सुहागिन लेडीज़ हैं तो आपको ये चीज़ ज़रूर पता होगा, क्योंकि इससे जो है क्या होता है कि इसमें आपको सारी चीज़ें आप यूज़ करती हैं तो आपको ज़रूर पता होगा कि सोलह श्रृंगार का सामान क्या होता है। फ्रेंड्स, उसके बाद आपको गणेश जी का आह्वान करना है। साथ ही साथ चंद्रमा जी कहते हैं कि शिव जी के मस्तक पर विराजमान है, तो जो शिव जी होते हैं वो हमेशा जो आयु से रिलेटेड चीज़ें होती हैं उसका जो है वरदान देते हैं। तो आप अगर चंद्रमा जी से इस बार जो भी मनोकामना मांगेंगी वो आपको ज़रूर पूरा होगा। तो इसलिए जो इस बार की पूजा है वो आप बहुत अच्छे से करिएगा। और फ्रेंड्स, जो करवा होता है वो मिट्टी का ही यूज़ करिए, क्योंकि मिट्टी शुभ माना जाता है, इसलिए मिट्टी का जो करवा है आप उसे यूज़ करिएगा। साथ ही साथ आपको चार दिए वाली बातें ज़रूर लेनी है, क्योंकि ये जो है इस चतुर्थी तिथि को मनाया जाता है, तो इसी वजह से इसमें जो दिया होता है वो चार बाती वाला होता है। और हर बार की तरह इस बार भी जो करवा चौथ है वो कृष्ण पक्ष की, कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को मनाया जा रहा है। और इस बार का जो दिन है वो गुरुवार है और 17 अक्टूबर को ये त्यौहार मनाया जा रहा है। तो फ्रेंड्स, ऐसी महिलाएँ जिनको पीरियड्स की प्रॉब्लम हो गई है उनको क्या करना है कि वो भी ये व्रत रह सकती हैं, लेकिन शाम को पूजा के वक्त गंगा जल से स्नान करके वो इस पूजा को संपन्न कर सकती हैं। और इसके बाद जो है आप चंद्रमा को अर्घ देना है आपको। और मैंने एक वीडियो ऐसा भी बनाया है कि चंद्र आपकी जो अर्घ देने वाली थाली उसमें क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए उसमें आप देख सकते हैं, क्योंकि चंद्रमा जी की जो पूजा है उसमें आपको मोगरे की माला का यूज़ ज़रूर करना है, क्योंकि वो उनका प्रिय पुष्प होता है। तो आपको मोगरे का जो फूल है उसे ज़रूर यूज़ करना है। फ्रेंड्स, आपको भी जब ये पूजा करनी है तो आपको भी सोलह श्रृंगार अपने अपना जो है सोलह श्रृंगार करना है, यानी पैरों में महावर से लेकर के हाथों में मेहंदी से लेकर के आपको हर तरीके का श्रृंगार ज़रूर करना है, क्योंकि अगर आप ऐसा करती हैं तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा शुभ होगा। फ्रेंड्स, एक चीज़ मैं और बता दूं आपको, काली और नीली कलर की साड़ी का यूज़ इस बार बिल्कुल नहीं करना है। आप लाल और पीले कलर की साड़ी का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आप कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपको भूरा कलर, काला कलर और नीले रंग की साड़ी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। फ्रेंड्स, आप जो आपको सोलह श्रृंगार के सामान में चूड़ियाँ यूज़ करनी है वो भी कांच की चूड़ियाँ होनी चाहिए। सीप की चूड़ियाँ आपको फैशन से रिलेटेड यहाँ कुछ नहीं करना है, यानी आपको जो है सीधे कांच की चूड़ियाँ ही यूज़ करनी है। फ्रेंड्स, जो हम चंद्रमा जी को अर्घ देते हैं उसके लिए जो हम करवा यूज़ करते हैं, बहुत सारे लोग को इसमें मत है, मतभेद है कि तांबे का यूज़ करना चाहिए कि पीतल का यूज़ करना चाहिए। तो मैं आपको बता दूं, तांबे से कभी भी चंद्रमा जी को अर्घ नहीं दिया जाता है। आपको सिर्फ और सिर्फ पीतल का करवा यूज़ करना है। और फ्रेंड्स, जब आपको पानी पीना है व्रत खोलने के बाद, तो आपको सबसे पहले अपने पति को पानी पिलाना है, फिर उनके हाथों से आपको पानी पीना है, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि इस दिन पति में ही परमेश्वर दिखाई देता है। तो सबसे पहले आपको उनको जल पिलाना है, फिर खुद जल ग्रहण करना है और प्रसाद पहले उनको खिला के फिर उनके हाथों से आपको ग्रहण करना है।
एक चीज़ जो मैं आपको लास्ट में बताने जा रही हूँ, जिसका ध्यान आपको बहुत अच्छे से रखना है, ऐसी छलनी का यूज़ आपको बिल्कुल भी नहीं करना है जिस जिसमें जलने का खतरा है, क्योंकि आप उसमें दिया रख के अपने पति को दर्शन करती हैं तो आप जब भी उस दिया को रखती हैं तो उससे क्या होता है, वो छलनी पूरी तरीके से जल जाती है और ये बहुत ही अशुभ होता है। इसलिए ऐसे छलनी का यूज़ करें, लोहे वाली छलनी का, जिससे कम से कम जलने का कोई खतरा ना रहे। लास्ट में एक चीज़ और बताना चाहूँगी, जो भी चीज़ें आप अपने पति को प्रसाद के रूप में खिलाएँ और उनके हाथों से ग्रहण करें, वो मीठा होना चाहिए, कभी भी तीखा नहीं होना चाहिए सामान। और एक बार मैं आपको शुभमुहूर्त फिर से दिखा रही हूँ और ये सत्रह अक्टूबर 2019 को पड़ रहा है, शाम पाँच छियालीस से लेकर सात दो तक आप इनकी पूजा कर सकती हैं। उसके बाद आप जो है आपको, आपको कुछ खाना पीना नहीं है जब तक आप चंद्रमा जी का दर्शन नहीं कर लेती हैं। तो फ्रेंड्स, अभी एक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो फ्रेंड्स, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और लव you all.